नोट बंदी हिंदुस्तान के गरीब किसान मजदूर और छोटे दुकांदार पराक्रमत्र नोट बंदी हिंदुस्तान की असंगठित अर्द्रवस्ता पराक्रमत्र आठ नुवेंबर आठ बजे 2016 प्रधान मंत्री जी ने नोट बंदी का निर्ने लिया पांच सो रुपए हजार रुपए का नोट रद्धी करते हैं पूरा हिंदुस्तान बैंक के सामने जाके खड़ा हो आपने अपना पैसा अपनी आमदनी बैंक के अंदर डाले हैं पहला सवाल काला धन मिटा नहीं दूसरा सवाल हिंदुस्तान के गरीब जनता को नोट बंदी से क्या फाइदा मिला जवाब कुछ नहीं तो फाइदा किसको मिला फाइदा हिंदुस्तान के सबसे बड़े अरब पतियों को मिला कैसे आपका जो पैसा था आपके जेब में से आपके घनों में से निकाल कर उसका प्रयोग कि सरकार में इन लोगों का कर्जा माफ करने के लिए किया मगर वो सिर्फ एक लक्ष था दूसरा लक्ष भी था छुपा हुआ जमीन साफ करने का जो हमारा इंफॉर्मल सेक्टर है असंगठित अर्द्विवस्ता का सेक्टर है वो कैश पे चलता है छोटा दुकानदार हो किसान हो मजदूर हो वो कैश से काम करता है नोट बंदी का दूसरा लक्ष जो जमीन साफ करने का लक्ष असंगठित अर्द्विवस्ता के सिस्टम से नगठ कैश को निकालने का प्रदान मंत्री ने स्वयम कहा कि वो कैशलस इंडिया चाहते हैं कैशलस हिंदूस्तान चाहते हैं अगर कैशलस हिंदूस्तान होगा तो असंगठित अर्द्विवस्ता तो खतम हो जाएगी नुकसान किसको हुआ किसानों को मजदूरों को छोटे दुकानदारों को स्मॉल और मीडियम बिजनस वालों को जो कैश का प्रयोग करते हैं जो बिना कैश जी ही नहीं सकते नोटबंदी हिंदूस्तान के गरीब किसान मजदूर और छोटे दुकानदार पर आक्रमन तो नोटबंदी हिंदूस्तान की असंगठित अर्द्विवस्ता पर आक्रमन तो और हमें इस आक्रमन को पहचानना पड़ेगा और पूरे देश को मिलकर इसके खिलाफ लड़ना पड़ेगा